प्रेगनेंसी में बेबी आने का इंतिजार तो सब को होता है लेकिन प्रेगनेंसी के लास्ट मंच में कभी कभी पेन स्टार्ट हो जाता है तो आप कन्फ्यूज हो जाते हैं कि ये रियल लेबर है या फिर फॉल्स लेबर है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपको पेन होता ह और आप डॉक्टर के पास चले जाते हैं और डॉक्टर चेक करके बताते हैं कि यह तो false labor था अभी आपकी delivery में time है मुझे भी मेरी pregnancy के 9th month में pain हुआ था और मुझे लगा कि labor start हो चुका है लेकिन थोड़ी देर मैंने जब position change की थोड़ा पानी पिया तो वो pain चला गया था तो मैं आपको बताऊंगी कि real labor और false labor में क्या अंतर है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं पहले difference की पहला difference है timing of contractions true labor में जो आपको contractions होंगे वो regular interval पे होंगे और जैसे जैसे time बढ़ेगा वो जल्दी जल्दी आना शुरू हो जाएंगे contractions और जो एक contraction होगा वो 30 से 70 seconds तक रहेंगे false labor में contractions regular interval पे नहीं आएंगे जैसे कि एक अभी आ गया फिर कुछ 10 minute बाद हुआ फिर कुछ 3 घंटे बाद हुआ उसका कोई fixed interval नहीं होगा और कभी 10 seconds के लिए भी हो सकते कभी जादा time के लिए भी हो सकते जैसे true labor में था कि 30 to 70 seconds last करेगा तो ये पहला difference हो गया अब second difference है change with moment true labor में आप कितनी भी अपनी position change कर ले आप बैट जाएं आप walking कर ले आप rest कर ले पिर भी आपको contractions होंगे और वो भी regular interval पे होंगे और position change करने से आपके contractions पे कोई असर नहीं करेगा और इसका just opposite false labor में अगर आप position change कर रहे हैं जैसे कि आप walk कर ले रहे हैं थोड़ा rest कर ले रहे हैं तो आपको contractions में आराम मिलेगा contractions कम होंगे मैं आपको अपनी बात बताती हूं 9 month में मुझे भी ऐसा लगा कि मुझे pain start हो गया है तो वैसे तो मैंने back ready करके रखा हुआ था और ऐसा लग रहा था कि अब मुझे शायद hospital जाना चाहिए पर मैंने अपनी position change की पानी पिया तो contractions चले गये थे अब बात करते हैं 3rd difference की जो की है strength of contractions true labor में जो strength होती है वो धीरे धीरे बढ़ने लगती है यानि की जो contractions है वो जादा होने लगते हैं आपको pain भी जादा होगा और धीरे धीरे वो pain का level बढ़ता जाएगा false labor में बहुत कम pain होगा और धीरे धीरे हो सकता है वो pain खतम भी हो जाए या फिर वो pain कम हो जाए अगर आप अपनी position change करते हैं आप पानी पीते हैं walk करते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि position change करने से false labor कम हो जाते हैं और चले भी जाते हैं तो यह difference हो गया ट्रू लेबर और फॉल्स लेबर में बात करते हैं फूर्थ डिफरेंस की जो की है पीन ओफ कॉंट्रैक्शन्स ट्रू लेबर में आपको जो पीन है वो बैक से स्टार्ट होगा यानि की कमर के एकदम मिछले हिस्से से और धीरे-धीरे करके वो फ्रंट तक आएगा आ आपको बहुत जादा धीली लगने लगेगी तो यह है ट्रू लेबर का पेन अब बात करते हैं फॉल्स लेबर के पेन की फॉल्स लेबर में आपको पेन सिर्फ आपके पेट में यानि की फ्रंट हिस्से में ही दर्द होगा बैक साइड में जादा दर्द नहीं होगा और द अगर आपको कोई साइन दिखे तो आपको डॉक्टर के पास तुरन जाना है और मुझे क्या हुआ था कैसे फॉल्स लेबर हुआ था मैंने सारी चीजे इस वीडियो में आपको बता दी है आपको लेबर पें स्टार्ट हो चुका है उसके 10 ऐसे कौन से साइन्स है उसका भी व अगर आपने ना देखा हो तो उसे जरूर देखे उसका लिंक में अपने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपसे शियर कर दूंगी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें